पैसे की जितनी importance है उसको उतनी ही importance देना क्या वो greed है या वो need है वो need है अब problem क्या है कि हमारी needs इतनी भढ़ गई है कि greed और need के बीच की lining खतम हो गई है हमने अपनी needs इतनी भढ़ा ली है कि उसको पूरी करने के लिए हमको greedy होना पड़ेगा यह difference हमको बिल्कुल clear है ना पेट भरने के लिखा एंतो वह रहे हैं तो वह रहा हैं औरермाश्य तके लिखा वह रहा हैं तो ध यो आप डिजायर है, उसके वह रिजायरी भी कहा सकते हो ग्रीड भी भी लिख बी देखातेon Greed is not just for money It's for name, fame, sensations, experiences पतनी क्या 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 क्र जिस किस तरह के desires हैं जितनी भी हमारी जरुवत है, उसके उपर जो भी कुछ है, वो सब ग्रीड है, वो सब हमारे डिजायर्स हैं, वो डिजायर्स क्या करते हैं हमारे माइंड को, पीसफुल करते हैं, रेस्लेस करते हैं, तो जिसन डिजायर्स को आप अपना दोस्त समझ रहे हो, अगर आप डीप समझधारी चाहिए होती है दो टीम्स हैं आपस में कॉंपीट कर रहे हैं मानों एक फुटबॉल का मैच होने वाला है एक को बोला जाए उसको पुरा चार्जटब कर दिया जाए तुम्हें अपनी कंट्री के लिए खेलना है ये करना है वो करना है तुम्हें मैडल लेकर आना है ये करना है वो करना है एक तरह से दूसरी टीम है उनको बोला जाए कि तुम्हें अच्छा खेल खेलना है पाल्तू की चीजे नहीं सोचनी है कि ये करना है वो करना है वो कुछ नहीं करना है अपनी गेम पे धान दो यानि समझदारी से खेलो तो कौन जादा पीसफुली खेल पाएगा और कौन रेस्लेस हो करके खेलेगा किस में प्रेशर जादा होगा फस्ट वाले में प्रेशर जादा होगा कि अगर मैं हार गया तो इतने करोड़ों लोग देखने वाले हैं टीवी पे मेरा क्या होगा, मैं किस मूझ से जाऊंगा वहाँ पर जा गर कर कि पनी शकल दिखाऊंगा डर आएगा न साथ में, डिजायर के साथ में डर नहीं आता क्या जितनों डिजायर होता है उसनों डर भी होता है साथ में तो यह है तरीका जैसे लोग समझते है बट एक्चुल में जब जैसे ऐसे लाइफ आपको गहराई से समझ आ जाती है तो आपको समझ आ जाता है कि डिजायर एक्चुल में हमारा कोई दोस नहीं है दुश्मन है अंडरस्टांडिंग इस अरियल फ्रेंड एक तरफ से एक बंदा है उसके इंदर डिजायर नहीं है जीतनेगा लेगिन गेम की समझ तगड़ी है कौन जीतेगा समझ आपको समझ है सिंपल है रहा है वो कह रहा है मैं हारू जीतू मुझे को फर्क नहीं पड़ता मुझे अच्छा खेलना है खेलना इस नौट डिजायर इस नीड देखना ध्यां से समझ ना बच्चों के लिए खेलना यानि एक्टिव रहना फिजिकली वो डिजायर रहे है नीड है डिजायर और नीड में फर्क समे जा रहा है ना जो भी एमारा बेसिक नेचर है उसके साफ से एक करना इस एज में तो मज़ा आ जाएगा समझ क्या कहती है अभी आप लोगी शादी तो ही नहीं है तो अभी एक एक एक्सपरिमेंट करो कुछ दिन के लिए में भी हफ्ते के लिए तस दिन के लिए कम से कम पैसे में सर्वाइव करके देखो बिन अपने मुबाइल फोन के बड़ी बात नहीं है कोई भी ऐसी जगे पर जाक करके एक बार अपने लिमिटेड दाएरे से बाहर निकल करके देखो अभी हम क्या है वोई चार दिवारी में छोटे से घर के अंदर गुल-गुल-गुल-गुसे रहते है वहीं पर गुमते रहते है वहीं पर अपना मुबाइल पर लगे रहते है तो एक्च्वल में देखा जाए तो आप मुबाइल में ही जी रहे है उस बॉक्स में जी रहे है देख रहे हो लाइफ कितनी छोटी हो गई है पहले फिर भी लोग खेतों में जीते से कवा भई मुबाईल में ही जी रहे हो आप ये आपकी लाइफ है बस ये है आपकी लाइफ इतनी से लाइफ है इसको बढ़ा करो ना बढ़ा करके देखो ट्रेकिंग करके देखो कुछ ऐसा करके देखो जहां पे आप अपनी लिमिट्स का थोड़ा सा पुश करो और कम पैसे में जी करके देखो और देखो कि उसमें मज़ा आता है नहीं आता है इस सब चीजे मैं बहुत बार कर चुका हूँ अपनी लाइब में करता भी हूँ इसलिए मैं आप लोगों से शेर कर रहा हूँ इससे क्या होगा आपको ये समझ आ जाएगा कि पैसे की जो मेरी जरूरत है एक्च्वल में जो नीड है नीड फॉर मनी तो पैसे को आप खुशी से नहीं जोड़ोगे अभी लोगों ने क्या गड़बड कर दी है पैसे को खुशी से जोड़ दिया है अब आप पैसे को किसे जोड़ोगे पैसा किस लिए चाहिए शर्वाइवल के लिए और सर्वाइव करने के लिए मेरी जो जरूरते हैं बहुत ही कम है आप कहोगे वह सब को चला भी जाए मेरे हाथ से, मुझे फर्क नहीं पढ़ने वाला है, यहीं प्राक्टिकली आप ऐसे कही बार रह करके देख चुके हो अके लिए, कम से कम पैसे में भी खुश कैसे रहते हैं, वह आपको डीपली समझ आ चुका है, इस अंडेस्टांडिन विल टेक किय अपके लिए भी आप निकल जाएगी, निकाली नहीं पड़ेगी, यहीं मुझे बहुत बड़ी गाड़ी नहीं चाहिए खुश होने के लिए, यहीं भी आपको अगेंस्ट इट, जैसे लोग क्या होते हैं, वह एक दम से उधर भागते हैं, कि मेरी बात का क्या मतलम निकाल है, किस बेस पे आएगा आपके डिजायर्स की वएसे, आप जो मांग रहे हुसके वएसे, आपके काम की वएसे, अच्छा काम करोगे तो आएगा, जितना करोगे उतना मिलेगा, तो वहां से अगर बहुत पैसा आ भी किया, और आपके वाज में बहुत सारी गाड़िया भी फड़ से बड़ा घर वोगया, तो यह अनौट अगेंस अगेंस तो यह नोट अगेंस्ट कंफॉर्ट, वटाओट गेंस्ट, पर दे सेम ताइम, यह अरॉज रेदी तो लिव विदाउत थिंग्स, तो जब इस तरह से उनको समझ हा जाता है, तो हमारे अंद से ग्रीड घर में LED TV तो बड़ा होना ही चाहिए मुबाइल फोन ये ये हजार दो जार वाला नहीं चलेगा हाँ, बढ़िया मतलब स्मार्ट फोन 30-40 जार पे का, 50 जार पे का, होना ही चाहिए आप में जो जादा ही peer pressure in the sense लोगों को जो बहुत जादा importance दे रहा है वो आपको greedy मिलेगा, क्योंकि उससे compete कर रहा होगा competition में फढ़ फढ़ाएगा, कोशिश करेगा बहुत कुछ अचीव करने की कर पाएगा नहीं, नहीं कर पाया तो परिशान हो जाएगा कर लिया तो और हवा में चल जाएगा मैंड कैसे peaceful होगा, वहाँ पर relation कैसे बनेगा यह हमारी बहुत बड़ी गलत फ्हामी है कि पैसे से relationship बनती है वो जो पैसे से relationship बनती है, वो उसकी value है मतलब की relationship होगई ना वो फिर कैसी relationship होती है कि अगर आप जा करके बात करोगे ना अपनी वाईश से मेरे को इतना पैसा कमाने के लिए वहाँ बाहर जाना है जाओ ना, जाओ यह आप यह relation है इस दिस रिलेशन्शिफ पांस साल के लिए मुझे बाहर जाना पड़ेगा, हाँ जाओ अरे भाईया, फिर तो पैसे से relationship है आपस में तो है ही नहीं दोनों की ही पैसे से relationship है relationship मतलब क्या? साथ ज्यादा important है, बजाए कि पैसा और साथ होने का मतलब क्या है? मैं भी peaceful, वो भी peaceful उसी को साथ बोलते हैं उसी को जुड़ना बोलते हैं मैं बॉखलाया हुआ, तू बॉखलाया हुआ हो गया हो जा दुनिया की नजर में बड़ा अच्छा relationship है यानि की, फेस्बुक के उपर बड़ा अच्छा relationship है सब अपनी हस्ती भी photo डाल रहे है सब बड़ी कमाल की थी उसा लग रहा था पड़ी तोता मैंना मिल गई या अथा इतनी बड़ीया लाइफ होई सकता ये क्या हुआ एक दम से समझ नहीं क्या हो रहा है सब दिखावा है तो आपको दिखना है आपको भी दिखावे बाली है जी नहीं है यह एक्चुल लाइफ जी नहीं है दोनों में बड़ा फ़र्ख है दिखावे वाली लाइफ मतलब क्या है कि अपने अपो खुश दिखा रहे हो दुनिया को प्रूव कर रहे हो देखो मैं कितना खुश हूँ उससे क्या होगा नाट इंपोर्टन एक्चुल लाइफ क्या है कि दुनिया को लगता है कि नहीं आप खुश नहीं हो लेकिन एक्चुल में जिसके भी साथ आप रिलेशनिशिप में हो बहुत खुश हो और वो बहुत खुश है दुनिया को क्या लगता है क्या उसे अफ़र किया पड़ता है तो जैसे सिए चीज़े हमको गहराई से समझ आती चली जाती है तो क्या होता है इस UNDERSTANDING से आप ठहरते चले जाते हो क्योंकि अब UNDERSTANDING की POWERS आपको समझ आ ले UNDERSTANDING से आपने अपनी needs कम कर ली understanding से आपने अपनी powers भढा ली कि किसी भी काम को समझ करके कैसे वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाये जा सकता है इसके लिए understanding चाहिए understanding से हम अपनी needs को बहुत कम कर सकते है और यह देख सकते हैं जितनी needs हमारी कम होती है खुशी उतनी ही ज़्यादा होती है अभी आप इसका उल्टा समझते हो इसे हमारी आदत सब क्या है भर देना चीज़ों को घर देखो कि अपने सब भरे पड़े हैं घर क्या है कबार घर है यह माओं की क्या प्रावलम होती है आप सबको पता ही है, मुझे बताने ही ज़र रहे है, कभी काम आएगा, कब आएगा, पता नहीं, मैं अब दो बच्चे है, जब तीसरा आएगा तब काम है, अब कब आएगा तीसरा, यह बात पकड़ में आ रहे है, हमारी सबकी आदद क्या है, भर देना अपनी लाइफ को, बहार हमने चीदों से भर रक्त है, अलमारी अपनी जागर पढ़ मुण आस्यको कड़े हैं, जो आपको पता ही पहंते ही नहीं., पहंते हूपिन वही गिनेचुने हो, यह बर रक्खा है, घर को भर रक्तो है फरनीचुर से, और हमको लगए इससे खुश कहीं मिलती है, पभ जहां पे घर में, सब खाली मिलेगा आपको, बहुत कम काम की चीज़े दिख रहे होंगी, मतलब अगर एक छोटी सी भी कोई चीज पड़ी हुई है, तो वो इसका मतलब यूज हो रही है, इसलिए वहां पर पड़ी हुई है, एक भी चीज यूजलेस नहीं है, जो यूजलेस करके खुशी मिलने वाली है, मैं क्या कह रहा हूँ, इसकी बिल्कुल opposite बात कह रहा हूँ, जितनी कम चीज़े आपके पास में हैं, कम जरूरते हैं, जितना खाली पन है आपके आस पास में, उतनी ज्यादा खुशी है, जितना भर रहे हो, उससे खुशी नहीं है, ऐसे ही ब पार घर बना हुआ है, तो जब आ भार से चीज़ों को खाली करते हो, अंदर से खाली करते हो, अब आपीस्फुल रह सकते हो, जिस सब कैसे हो सकता है, अंडर्स्टेंग से, आपका जो बेसिक नेचर है, वो है इमिटेशन का, जैसे बंदरों का होता है, एक दूसरे की नकल करना है, मेरे दोस्त ये कर रहे है, मेरे रिष्टदार ये कर रहे है, सब ये ही कर रहे है, तो मैं ये ही करूंगा, तो सारे बंदर वो ही कर रहे है, तो सारे बंदर वो ही कर रहे है, बंदर कहलो, खचर कहलो, कुछ भी कहलो, ठीक है न, तो ये है खचरों की दुनिया, खच आप लाइफ देखो कि बहुत सारे लोगों के उनसे पूचो आपने किया अपनी लाइफ में? पचास साल आपके एज हो किया अच्छे, साफ सुथरे खाने को गोबर बनाने के अलावब और क्या काम किया आपने है? संझाओ, कितना गोबर क्रिएट किया होगा आपने? कितने टन कोबर आपने क्रिएट किया है? बात पकड में आगई ना? अंडेस्टैंडिंग से हम अपनी नीड्स को कम कर सकते हैं अंडेस्टैंडिंग से हम खुश हो सकते हैं अंडेस्टैंडिंग से हम अपनी जो कैपेबिलिटी से उसको बढ़ा सकते हैं इतनी भड़ा सकते हैं कि जितना पैसा चाहिए उससे लाग गुरह जादा खुछ चल करके आपके पास में आए आपको मांगना ना पड़े अंडेस्टाइणिंग को आपके अंदर से पूरी तरह से निकल जाए आपको पता होगे यार बाया हाथ काखे बाया हाथ यह पता होना चाहिए है इतर से यह पता होना चाहिए कि भई सब चला भी जाए तो कोई बढ़ा है दोसी तरह से आपने जो पैसा कमाया है उसको पाग कि तरह खर्च नहीं कर रहे हैं क्योंकि नीड्स ही आपकी बहुत कम हैं तो सोच समझ करके खर्च कर रहे हैं सेविंग्स भी करी हुई है इससे क्या होता है माइंड खाली हो जाता है फालतु की चीजों में occupied नहीं रहता है जितनी understanding हमारी भढ़ती है उतना ही हम peaceful हो जाते हैं उतना ही लाइफ में खुशिया आ जाती हैं दीरे दीरे जितना हम peaceful होते हैं जितना हमारे अंदर खुशिया आती है उतना ही वो लोग जो हमारे contact में आते हैं वो भी peaceful होते चले जाते हैं वो भी खुश रहने लग जाते हैं मेरी बातों को सुन करके यह नहीं बोलना है काश म सा बनाना है